क्या हुआ उन लोगों ने कहा था ना कि उन्हें छोड़ दो लेकिन तूने उनकी बात ही नहीं मानी है उन्हें गुसा आ यार वो लोग पुलिस टेशन को जला कर भाग गए इसलिए कहते हैं ना कि हमेशा बड़ों की बाते माननी चाहिए लेकिन देपार्टमेंट और पब्लिक भी यही समझती रही कि कल का सारा हंगामा सहाई के लिए हुआ था लेकिन वो नातक इंटरनाशनल क्रिमिनल ट्रक दीला तुझको जो किलो के हिसाब से ब्राउन शुगर सप्लाई करता है ना डैनी के लिए हुआ था ये मैं जानता हूँ क्या हुआ डैनी का नाम सुनते ही भगभग करके भॉकने वाली जुबान अब लड़ खडाने लगी भाई तुन्हें सीमा लांग दी है मेरे धैर्य को तोड़ दिया है तुन्हें पुलिस की नौकरी मेरे लिए पूजा जैसी है पुलिस टेशन मेरे लिए मंदिर जैसा है उसे तोर दिया तुन्हें अगर तु कानून तोरकर डैनी को ले जाता तो कोई बात नहीं थी लेकिन मेरे थाने को चला कर तु उसे भाला ले गया अच्छा हुआ की उसके पासपर को डिपार्टमेंट की फाइल में रखने के बचाए मैंने उसे अपनी जेब में रख लिय मेरी बात मान सिंगम डैनी तोप के गोले की तरह है छुएगा तो टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे तुने मुझाओ घट जाओ या बिखर जाओ तुने मुझे धिवाली का हलका भुलका बठागा समझ सकते हैं क्याओ गाओ छोड़ गाओ शेहर छोड़ शेहर देश छोड़ देश एक एक और चुन चुन का कुट्टे की मात मारने वाला क्यम्रा जुमे मेरे वापस आने पर इस मुंबई शेहर में भूचा लाएगा और जो भी मेरे हाथ लगेगा वो मारा जाएगा लॉक अप से भागा इंटरनेशनल क्रिमिनल डैनी है इस माई और उस भाई और जगत राज को तुरन पैरस करो उससे कोई फाइदा नहीं होगा सर एरस्ट करने के बाद कोट केस के नाम पर बहुत सारी फॉर्मेलटीज होती है इन्हें संभालने के लिए क्लीन पुलिस नहीं चलेगी सर हमें क्रिमिनल पुलिस बनना पड़ेगा या फिर गला काटना होगा चार दोगों को बीच चड़क पर मारेंगे तो 40 लोग डरेंगे 400 लोग सुधरेंगे और 4000 परिवार खुश होंगे सर इंटेरेशनल खिमिनल के साथ बिजनस करने वालों का हम साधारन कानू से कुछ नहीं बिगार सकते तो फिर तुरंत एक ऑपरेशन फॉर्म करके सहाय से लेकर ड्रग सप्लाइ करने वाले डैनी तक सभी को एरस करना होगा साथ अपरेशन ओपरेशन दी अन ऑपरेशन बियांद रगुलर रूल्स और प्रमालिटीज टीके ये फैसला मैं अकेला नहीं लेका नहीं लेका टीके सकता मैं सीम से बात करके आता हूं सर एक और रिक्वेस्ट थी किसी भी पॉलिटिकल सिच्वेशन में आप ये स्पेशल ऑपरेशन कैंसल नहीं करेंगे मुझे आपसे ये बादा चाहिए सर मैं मुंबई में नौकरी करता हूं मेरा परिवार रिश्चिदार और सारे यार दोस सभी लोग दिल्ली में रहते हैं सभी कुछ भुला कर मैं इस दल्दल में उतर कर काम करना शुरू कर दूँ उसकी बाद एक भी कदम पीछे लिया तो सिर्फ मुझे ही नहीं इस ऑपरेशन से जुड़े हुए हर इंसान को एक सूर तार जटकर रगएगा क्यूंकि ये गुं वह क्या कानूनी दाइरे में करवाई थी या फिर विपक्ष के लोगों से पूच कर करवाई थी जो भी करना है सोच की कीजा इस वीड़ी है ये वीड़ी है ये वीड़ी हैय शूर वीर महवली सूर्यसा ये संग टेज है तो सितार ठीके सारे कोई ना है इनके आगे ये गेम है गेम हर और है ये है और लेटर ये है ऑपरेशन लेटर भागता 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 हर चोर है आंधिसी आदि है शहर में पुलिस चुश्मनों पे बरस्ती है कहरसी पुलिस मर्दी की खातिर ये देटे है चावी अध्याचारियों की ये लेते है चावी खूल देखते की बाप सिंघं सिंघं पीजद सिंघं देखते है इसे भागते सारे दुश्मन सिंखम सिंखम इस दो सिंखम शक्ड़े फसाद इनके आते ही जाद थम खाकी वर्दी वाले इक नजर जो देखे लोग छोड़ देते इनके राज़ते देखते ही इनको अप राधियों के भोश ओड़ जाते दे हैं कांपते किंदो ओश यार कबरदार करती है है पॉलेस कष्णिया शहर में लगाती है पॉलेस उपर वाला भाला करेगा की निचे वाला भी भला करेगा सुनो माता तुम महान हो तुमने एक शेर पैदा किया है वो बहुत दहारता है आपको उसकी याद आती है आती है मेरा फेट खराला हो abаж पलाना लेकिन कौकरोच की तरह मसल मत देना यह तो दूसरे घर का बेटा ना समझ कर अपने ही घर का दामाद समझ कर सेवा करना तो धनलक्षमी स्वाइम आपके घरा कर जेजी सूर्या का दोस्त आ गया तो सूर्या के दोस्त हो ना मैं जानती हूँ क्या हुआ आलती क्यों रोपती मां यह सूर्या का दोस्त नहीं है मां अभी जो भैरूपे आया था ना वही है यह सिर्फ कपड़े बतल कर आ गया है लेकिन माथे का चंदन मिटाना भूल गया आरती उतारो ना मज़ा आ रहा है तुझे बड़ा मज़ा आ रहा है अभी उतारती मिर्यानी मचली फ्राइखाने कि लालच में भेज बदला था बस तुम्हें मेरे बेटे ने भीजा है तो तुम्हें आपने बेटे जैसे नहीं समझोंगे क्या लेकिन मैं दियर से समझता हूं बुद्धु हो ना दिदी एक में आपका पती सुवा नौ बज़े दुकान पर जाता है रात को बारा बज़े बात तो सही है लेकिन यह सब तुम कैसे जानते हो मुझे पता है मेहमान को इतने बुरी तरह पीठा है तो मेजबान का क्या हाल होता होगा तुझे तो मैं रुप जा ब्राउन शुगर सप्लाई करने वाले डैनी से लेकर हमारे पास लाने वाली लौरी के नंबर तक उसको बता है लेकिन सिर्फ वो एक बात नहीं जानता कि हम दोनों साथ में बिले हुए उसके वो जानने से पहले उसे खत्म कर देना है मैंने फैसला कर लिया है श्री लंका से मैं एक शार्प शूटर को यहां पर बुलवा रहा हूँ वो समंदर के रास्ते हैं आएगा और पलक छबकने से पहले ही वो सिंगम के बच्चे के परखच्च उड़ा देगा आने वाले को कोई भी पहचान न पाए उसके मोबाइल से लेकर उसके रूम की व्यवस्ता और खाने के जिम्मेदारी अब सब कुछ आप पर है यह रहा अलिबा का कोश्च ले रहा यहीं पर भाई के लोग आते जाते रहते हैं यह वह बहुत दिनों से आपसे मिली नहीं होना तो इसलिए सान्या नहीं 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 आपके पास वहीं वापस लेने आई हूँ प्लीज तुम्हें ऐसा क्यों करते हुए यह क्या हो रहा है यह लो अप जाओ यहां से अधिया और आपका कोई ना कोई तो चैन लिंक है सर मतलब सबसे पहले काविया मैडम भी चैन की कंप्लेन लिखवाने आपके पास आई थी आपको उनसे पूछना चाहिए था नाइटी शर्ट की तरह उतारती हो यह फिर बन्यान की तरह उपर से उतारती हो वह ना प्यार क मैडम उस दिन मैंने कहा था ना लेकिन आप तो मेरी बात मानी है नहीं अब देख लिया ना सापके घर से कैसे निकली है वो कि वह सब्सक्राइब करें अब आपके अब दोड़की और यहां क्या कर रही थी कौन सी लड़की जिसने पीले रंका सुट पैना हुआ था तुमने देखा नहीं क्या उसे अरे वह तो मेरी स्टूडेंट है स्टूडेंट तुम तो यहां एंसे सी मास्टर हो फिर वह तुम फसा दिया ना मुझे अब जाघर जाए वह नहां सर जब उसके स्कूल टीचर थे ना उसने अली बाग आईये कहके बुलाया था सर जल्दबाजी में उससे मिलने के लिए चले गए उसने बुलाया भी तो तुम गई क्यों उस लड़की का किन्नेप हुआ ऐसा फोन आया था इसलिए सर उसे बचाने के लिए गए थे बचाने के लिए तो पुलिस को जाना चाहिए था ना तुम तो एक टीचर हो आखिर तुम गए क्यों हलो मैडम क्या इतने सवाल किये जा रही हो यह एक लव मैटरेश को लोगा है मेरी सॉरी सर मैं दूबारा दूसरी कानी मिलता कावेब ओ वन साइड लव है कोई बात नहीं मैं देख लूँगी जिस्ट लिव इट आजाओ आजाओ वही है सुरिया सिंखाओ यह पायर कर दी है यह सर वह इस बिल्लिंग में पहले फ्लोर पर रहता है सर चाबी यह लो कि निशाना साथ लिया है ना हाँ वाई साथ लिया वह एकदम मेरा सामने है इस बर निशाना चुकना नहीं चाहिए काड़ी नीचे तुम्हारा इंदार कर रही है उसे गोली मारते ही तुरंत वहां से निकल जाना ठीक है ठीक है कि अधिटर्टर्टर्टर्ट उसिंदें एक शाना रंखे अधिए यह थे एक अधिए यह थे अधिए अमिरत पुस्ति होगा तुम्हीं रोगी गोली किसे चलाईगी शाना आपने वाले का और से चलाईगी शाना है एए बाच्छा जदर हारी पाने कोडी लगेंगे है उसे जल्दी सिया हुलागे जरेगा जदर है शिंगा मच दिखला है जबाक्वास करना खो उसे अटाज चीजित एए है है कर, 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 क कर दो, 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 क گारं बढ मुझ भाउ बढ मुझ inky कार लिर दो क्यान बढ कर फट भी कर तो हो जो है जो है हाथ बत लगना देखो तुम्हारी तरफ है गाड़ी आ रही पुरंट उसमें बैठ कर निकलो वहां से ठीक है वो आ रहा है भाई मैंने कहा ने उसे गाड़ी में बिठा शाप शूटर को सिंगाम ने गोली मार दिया भाई गाड़ी उसके उसके उपर चड़ा दो यह आप क्या क्या रहो भाई कुचल दो आने कुचल दो चड़ाने गाड़ी उसके उसके उपर